कैसे अपने आपको जला दिया कुछ नहीं प्रकृति सिखाती है बहुत कुछ हमारी आखों के सामने बहुत कुछ हो रहा है हमारी आखों के सामने बहुत कुछ घटित हो रहा है हम अन्भिग्ये हैं हमको समझ ही नहीं आ रहा कि प्रकृति रोज सिखा रही है कि जलना तो पड होती है। संतीर साल एगल कॉमर होता है। लेकिन इसकी कहानी का टॉस्ट किया है और वो यह है कि 40 साल जब यह हो जाता है तो यह कि जो चौच है यह बेंड़ जाती है आगे से सॉफ्ट हो जाती है शिकार नहीं कर पाता है वेनी रीच फॉट्टी इसकी चोंच बेंड हो जाती है सॉफ्ट हो जाती है शिकार करके करकर करके शिकार नहीं कर पाता है इसके जो पंक हैं जिससे उड़ता है वो इतने भारी हो जाते हैं कि वो छाती से चिपक जाते हैं इतने इसके पाइस चॉइस है कि 40 साल के बाद मर जाए क्योंकि उड़ सकता नहीं है शिकार कर नहीं सकता पंक भारी होगे उड़ना दिकत शिकार पकड़ नहीं सकता है क्योंकि पैर के नाखुन खराब होगे और पकड़ भी ले चोंच से उसको मर नहीं सकता अब इसके पाइस चॉ है उसको सामने वाले पथर पर मारना चालू करता है जब जोष पथ्थर पे मार जाती है तो पीड़ा होती होगी और वो पीडा सहता है, मार मार के पत्थर पे मार मार के खूल निकलता है, लहुलुहार हो जाता है, दर से मर रहा होता है, लेकिन मारता रहता है, मारता रहता है और चोच को तोड़ देता है, इसलिए तोड़ता है कि प्रकृति नहीं देगी, लेकिन वो जो तोड़ने का प्र रगड़ रगड़ के तोड़ देता है उसको कितना बेन फुट रहता हुए है लेकिन हर एगल की जिंदगी में ऐसा देन आता है चालिस लिए जैसे ही चूच निकलती है कहानिया खतम नहीं होती है नहीं चूच आती है फिर वो उस चूच से अपने परों को तोड़ता है अप चालिस साल की इस प्रोसस में छे महिने के बाद वो एक नया एगल होके तीस साल और जीता है तीस साल और जीता है तो आहूती तो देनी बड़ेगी आज कल परसों चॉइस आपकी है मैं फिर कहता हूँ आज कमफ़टबल हो जाएंगे तो जिंदगी अनकमफ़टबल होगी आज कमफ़टबल हो जाएंगे तो जिंदगी कमफ़टबल